आपके दोस्त नारा आजाब के लिए लेकर आएं हूँ शीत पित को ठीक करने के लिए कुछ घरेलो उपचारों के बारे में अगर आप शीत पित से ग्रस्त हैं तो आप हल्दी का प्रयोग कर सकते हैं एक ग्लास गुनगुने पानी या फिर दूद के साथ एक छोटा चमच हल्दी मिलाकर दिन में दो से तीन बार इसका सेवन करें ऐसा करने से आपको काफी आराम मिलेगा तुलसी के पत्तों की चाय बनाने से हमारे शेरी की सारी गंदिगी साफ होती है और हमारा रग्त शुद बनता है जिसकी वज़े से शीत पित का खत्रा काफी कम हो जाता है टिप नमबर 3 है गुलर का रस गुलर के पत्तियों का 15 मिली ग्राम रस निकाल कर रोजाना इसका सेवन कम से कम 15 दिन तक कीजिए ऐसा करने से आपको शीत पित में काफी आराम मिलेगा टिप नमबर 4 है पुदीनी की चाय पुदीनी की चाय का सेवन करके आपको शरीर में होने वाली खुजली से काफी लाब मिलेगा टिप नमबर 5 अरंडी के तेर का प्रियों करके भी आप शीत पित से जुटकारा पा सकते हैं पांच बुद अरंडी के तेर को पानी या फिर गरम तूद के अंदर मिक्स करके इसका सेवन कीजिए ऐसा फेनने से आपको शीत पित में काफी आराम मिलेगा सो फ्रेंड्स ये थे कुछ ऐसे घरेली नुसके जिनका इस्तिमाल करके आप जलती ही शीत पित से अपने आपको निजात दिला सकते हैं इन साइट टिप्स को आजमाईए और अपने व्यूस को हमाई साथ शेर करिए मेरी ब्यूटी और हेलसे रिलेटिड वीडियोस को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राब कीजे तब तक मैं आपकी दोस्त नायरा आपसे इजादत लेती हूँ